Welcome back my dear student, मैं हूं मदनलाल साहू और आप देख रहे हैं आपका यूट्यूब चैनल प्रिज्म इंस्टीट्यूट। तो अपने टेंथ के एग्ज़ाम हो चुके हैं, अब जो कक्षा नाइन्थ है उसके एग्ज़ाम होने अभी बाकी है अभी। तो कक्षा जो नाइन्थ है उसमें अपने mathematics के अंदर जो प्रश्नावली एक से लेके पंद्रह तक टोटल चैप्टर है, चैप्टर नंबर वन से फिफ्टीन तक है। तो आज अपने उन चैप्टरों में कुछ जैसे मेरे को जो मोस्ट प्रश्न लग रहे हैं मैं उनको आपके साथ शेयर करूंगा, उनको आप पढ़ें, है ना। हो सकता है उनमें से आपके प्रश्न आ जाएं, तो आप तैयारी तो अभी कर ही रहे हो, तो आराम से क्या मज़े से अच्छे से तैयारी करो। और आज अपने एक पार्ट के अंदर प्रश्नावली एक से लेके जो प्रश्नावली सात तक है उसके मोस्ट क्वेश्चन एक पार्ट फर्स्ट में आज पूरे मैं आपको बता दूंगा भाई कौन कौन से मोस्ट प्रश्न हैं, किस चैप्टर के हैं, किस एक्सरसाइज के हैं। और प्रश्नावली आठ से पंद्रह जो बाकी रह गई उसका वीडियो जो नेक्स्ट पार्ट में फिर आपको डाल दूंगा। तो आज अपना पार्ट फर्स्ट है। पार्ट फर्स्ट में देखते भी क्या क्या मोस्ट चीज़ें हैं। तो जैसे प्रश्नावली पहली आपकी जो बुक है वो मेरे पास अभी उपलब्ध है, तब मैं सीधा प्रश्नों को नहीं लिखे, क्योंकि प्रश्नों को लिखेंगे बहुत सारा टाइम ख़राब होगा। आपके पास भी बुक है, आप उसको आराम से क्या है लगा के फिर उनको पढ़ना। हो सकता है कि इन प्रश्नों के वीडियो भी मेरे पास समय रहेगा तो मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा। तो अच्छे से आप पढ़ें, मेहनत करें, क्योंकि ये चीज़ें आगे आपके फ्यूचर के अंदर काम में आती है। अभी जो कक्षा नाइन्थ और टेंथ है उसका सिलेबस काफ़ी आगे काम में आता है। तो सबसे पहले बात की जाती है किसकी, प्रश्नावली वन की। जो प्रश्नावली फर्स्ट है उसमें देखते हुए क्या क्या मैटर है। तो वन के अंदर भी अपने बात करें तो जो प्रश्नावली एक पॉइंट एक है उसमें देखें कि उसमें मैटर क्या आएगा। जो एक पॉइंट एक है वो है अपने कुछ तो देखिए स्टेटमेंट है वो याद होने चाहिए, मतलब ट्रू फॉल्स वाले हैं, और कुछ ऐसे प्रश्न है जिनमें आपको परिमेय संख्याएं क्या करनी है बतानी है। तो इसी के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर जो फोर है वो आप आराम से उसको पढ़ना, उसको करना भी। तो प्रश्नावली एक पॉइंट एक के अंदर तो मैटर हो गया आपका ये वाला, जहाँ पे चौथे में तो सत्य और असत्य प्रकार के प्रश्न है, ज़्यादा बड़ा कोई है नहीं क्वेश्चन। तो प्रश्नावली अपने वन पॉइंट जो टू है उसके अंदर भी जो पहला प्रश्न है वो आप पढ़ना, क्योंकि छोटे प्रश्न आते हैं प्रश्नावली एक में से, बड़े प्रश्नों के चांस क्या है कम रहते हैं। तो ये भी आपका सत्य और असत्य प्रकार के प्रश्न ही है, ट्रू और फॉल्स वाले प्रश्न है भी। अब आगे आप देखोगे तो इसमें जो अन्वसानी आवर्ती मतलब शांत दशमलव प्रसार और अशांत दशमलव प्रसार है उनके बारे में आपको डिटेल दे रखी है। तो वो जो एक्सरसाइज है वो है अपनी कौन सी, प्रश्नावली एक पॉइंट तीन।
तो जो प्रश्नावली 1.3 है उसके अंदर जो प्रश्न है उनमें से जो पहला प्रश्न है उसमें से आप कुछ एक प्रश्न निकाल लेना। जैसे पहला क्वेश्चन है उसमें से आप देख लेना, जैसे पहले तो आप फर्स्ट वाला निकाल लेना, फर्स्ट के बाद जैसे आपका थर्ड क्वेश्चन है इसमें वो आप देख लेना, थर्ड के बाद आप देखें तो फिफ्थ वाला प्रश्न भी आप देख लेना। इसमें ये पूछ रहा है कि कौन से दशमलव प्रसार शांत है और कौन से क्या अशांत है, किसकी आवृत्ति हो रही है और कैसे। इसी क्रम में और आगे चलें तो इसमें जो क्वेश्चन नंबर आपका जो कौन सा है थ्री है वो इम्पोर्टेंट है, उसको आप करके देखना है एक बार, ठीक है। अब और आगे चलते हैं। इसी क्रम में जो प्रश्नावली आपकी एक पॉइंट चार है, जहां अपने आवर्धन करते हुए, आवर्धन मतलब लेंस की सहायता से उस फिक्स बिंदु पर पहुंचा जाता है, उसी के क्रम में आप इसमें से दो प्रश्न है, आप पहला प्रश्न कर लीजिए तो आपको समझ आ जाएगा भाई लेंस किस प्रकार से काम करता है, आवर्धन किस प्रकार से होता है। तो क्वेश्चन नंबर इसका जो फर्स्ट है वो आप कर लेना। और आगे चलते हैं तो अपने जो प्रश्नावली आती है, कौन सी प्रश्नावली आ जाती है आपकी एक पॉइंट पाँच, ये अच्छी है, यहाँ से प्रश्न आते हैं, कई छोटे प्रश्न पूछे जाते हैं, हालांकि बड़ा प्रश्न तो नहीं है। तो जो प्रश्नावली आपकी एक पॉइंट पाँच है उसमें आप एक काम करना, प्रश्न नंबर दो और प्रश्न नंबर कौन सा इसमें पाँच, ये आप मिला के देखना, यहाँ से आने के क्या है चांस रहते हैं। प्रश्नावली एक पॉइंट छः भी अच्छी है, घातों की है, जहाँ घातों को अपने किस प्रकार से सोल्व करवाया जाता है, मतलब पावर की वैल्यू है वो आप कैसे रखते हैं आपस में, जो घातांक नियम है वो आपको समझ आ जाएगा, मतलब घातें मल्टीप्लाई होगी या ऐड होगी या सब्ट्रैक्ट होगी, कैसे ये कटेगी। तो ये वाले प्रश्न भी अच्छे हैं। तो इसमें से मैंने कुछ छांट रखे हैं, वैसे आप चाहो तो पूरा भी कर सकते हैं, ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है। तो छः पॉइंट जो एक है उसमें पहले प्रश्न का तो आप कर लेना, कौन सा पहला ही कर लो, प्रैक्टिस के लिए बहुत है। दूसरे क्वेश्चन का आप कर लीजिए सेकंड वाला, और फिर जो प्रश्न नंबर जो तीन है, तीसरा जो प्रश्न है उसका पहला और क्या कर लो आप चौथा प्रश्न है वो आप कर लीजिए। ये अपना हो गया भाई पहला चैप्टर। जो प्रश्नावली पहली है, एक्सरसाइज जो वन है, उसमें से मैंने इन प्रश्नों को सेलेक्ट किया है, इनमें से आने के आपके चांस रहते हैं। अब आगे चलते हैं कि प्रश्नावली जो दो है उसमें क्या क्या मैटर रहता है इंपॉर्टेंट। इधर से अपने दो पार्ट में लिख देंगे, जगह पड़ी है, कोई दिक्कत नहीं। अब चलते हैं कि प्रश्नावली आपकी जो सेकंड है उसको देखा जाए सेकंड में क्या इंपॉर्टेंट है, तो प्रश्नावली जो दो पॉइंट एक है उसमें देखते हैं। दो पॉइंट एक के अंदर <clears throat> वो चर वाला है। सबसे पहले तो आपको पता लगाना है कि दी गई समीकरण में कितने चर मौजूद हैं, है ना, और किसका गुणांक, मतलब कहीं पूछ लिया जाए एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है, गुणांक है, वो आप बताएं, तो वो अपने को देखना होगा। तो जो प्रश्नावली दो पॉइंट एक उसमें जो सेकंड वाला प्रश्न है उसका आप सेकंड और थर्ड है उसको कर लेना। बहुत छोटे से प्रश्न है, एक ही लाइन का आपका आंसर होगा, कोई ज़्यादा बड़ा प्रश्न नहीं है। और क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ है उसमें आप एक तो फर्स्ट कर लेना और एक इसका आप फोर्थ देख लेना, बाकी आप एक नज़र, सरसरी भरी नज़र आप उसमें डाल सकते हैं, देख सकते हैं कि उनमें से आप अगर और कोई प्रश्न आ जाए तो उसको आप कैसे अटेंड करें भाई। इसी क्रम में और आगे चलते हैं। बहुपदों के मान निकालना, मान मतलब दी गई वैल्यू का आपको रखना होगा। जो प्रश्नावली 2.2 है उसमें जैसे बहुपद आपको मिलेगा, उसमें कहीं y होगा, कहीं t होगा, कहीं x होगा। आपसे कहेगा कि x बराबर जीरो के लिए मान ज्ञात कीजिए, तो जो जहां पर x लिख रखा है उन सब जगह अपने क्या रखेंगे, जीरो, तो अपने पास वैल्यू आ जाएगी। अगर कहीं y लिखा हो, y की वैल्यू जैसे मान लीजिए आप आपसे ये पूछें कि y इक्वल्स टू वन के लिए मान निकाले, तो जहां जहां y लिख रखा है आप वहां वन लिखोगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी। तो 2.2 का जो प्रश्न नंबर सेकंड है उसका एक तो आप कौन सा कर लीजिए फर्स्ट, और एक इसमें कर लीजिए फोर्थ, उससे लगभग आपको क्लियर हो जाएगा कि भाई वैल्यू किस प्रकार से निकालनी है। इसी क्रम में और आगे चलें तो जो प्रश्न नंबर तीन है उसका आप भी, उसका भी फर्स्ट और फोर्थ कर लो, हो जाएगा इससे भी। और जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, यहाँ लिख देता हूँ, प्रश्न संख्या जो चार है उसका आप तीसरा और चौथा कर लीजिए, इसमें थर्ड और फोर्थ प्रश्न को आप कर लेना, इससे हो जाएगा। अब शेषफल प्रमेय मतलब आपको भाग लगाना आना चाहिए। तो आगे जो प्रश्नावली 2.3 है उसमें भाग की प्रक्रिया है कि भाई डिवाइड किस प्रकार से किया जाता है। भाग लगाना वैसे आपको आता है अंकों का, तो यहाँ जो है बीजों का भाग होगा, बहुपद है उसको किसी एक वेरिएबल किसी एक दूसरे बहुपद से डिवाइड करना है। इसमें जैसे फर्स्ट है, फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट ही कर लेना, उससे आपको समझ आ जाएगा। और एक साथ में प्रश्न नंबर जो सेकंड है उसको आप जरूर करिएगा। इसी क्रम में और आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली आपकी रह जाएगी कौन सी, दो पॉइंट जो चार है उसमें देखते हैं कि क्या मैटर आने लगे। अच्छे प्रश्न है, यहाँ से पक्का आपको प्रश्न मिलेगा भाई। प्रश्नावली जो 2.4 है वहां से आपको प्रश्न मिलेगा, पक्का मिलेगा। तो जैसे पहला प्रश्न है उसका आप सेकंड वाला प्रश्न निकाल के देख लेना। उसके बाद जो प्रश्न संख्या सेकंड है उसका भी आप सेकंड वाला प्रश्न ही निकाल के देख लेना। और जो प्रश्न नंबर तीन है उसका आप पहला और चौथा प्रश्न है वो आप निकाल के देखना। और जो क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ है उसका आप तीसरा जो प्रश्न है वो निकाल के एक बार देखना भाई। इसी क्रम में जो पांचवा प्रश्न है उसमें भी अच्छे प्रश्न दे रखे हैं, उसका भी आप सेकंड वाला एक प्रश्न जरूर आप करना ताकि आपको समझ आ जाए भाई कहाँ से किस प्रकार से आपको गुणनखंड करवाने हैं। तो इसमें मेन चीज़ है जो गुणनखंड है वो करवाने हैं, और गुणनखंड यदि आपको दे रखा है तो वहाँ से आपको के की वैल्यू वो पूछेगा तो वो अपने को बतानी।
तो इसी क्रम में सबसे बड़ी जो प्रश्नावली है, एक्सरसाइज जो दो है, काफ़ी बड़ी है, उसी की ही जो एक पार्ट है वो दो पॉइंट पाँच है, वो इससे भी बड़ा है भाई। तो उसमें काफ़ी प्रश्न है, तो लगभग मैं लिख देता हूँ। जैसे फर्स्ट प्रश्न है उसका आप एक तो करना सेकंड और एक करना, क्या करना है, फिफ्थ प्रश्न करना है। और इसी के साथ जो प्रश्न नंबर सेकंड है उसका आप कर लेना कौन सा, सेकंड वाला, एक बार करके देख लेना आप। इसी प्रकार जो प्रश्न नंबर जो तीन है उसका भी आप सेकंड वाला, लाइट चली गई है भाई, एक मिनट के लिए आप रुकें, लाइट की बड़ी समस्या रहती है, तो बीच में लाइट अपने चली गई थी, अब लाइट वापस आ गई है, तो अब आगे अपने और प्रश्नों को देखें भाई। मैं आपको बता रहा था कि जो प्रश्नावली दो पॉइंट पाँच है वो खूब बड़ी है, उसमें कई सारे प्रश्न हैं, उसमें से मैंने कुछ प्रश्नों को छांटा है, उन्हें आप कर लोगे तो लगभग आपको ये चैप्टर क्या है पूरा समझ आ जाएगा। तो प्रश्नावली <clears throat> दो पॉइंट पाँच में जो तीसरा प्रश्न है उसका भी आप सेकंड वाले निकाल लो, और जो प्रश्न संख्या चार है उसमें से आप एक काम करें कि सेकंड और कौन सा निकाल लो, फिफ्थ वाला निकाल लो। अब और आगे चलते हैं, जो प्रश्न संख्या जो पाँच है, पाँच में आप एक तो निकाल लें पहला, पहला निकाल लो बहुत है। और प्रश्न संख्या जो छः है उसमें भी आप फर्स्ट निकाल लें, और प्रश्न संख्या जो सात है उसमें आप सेकंड वाला है उसको आप करना। और इसी प्रकार जो प्रश्न नंबर आठ है उसमें आप करना कौन सा, फोर्थ और फिफ्थ वाला ये। अब जो प्रश्न नंबर नाइन है उसमें आप सेकंड वाला करना है, उसमें क्या करना है, सेकंड वाला आपको करना है। इसी क्रम में और आपका जो प्रश्न नंबर टेन है उसमें भी आप सेकंड वाला अटेंड कर लेना, देख लेना, उससे समझ आ जाएगा। प्रश्न संख्या बारह ये खुद ये पूरा, और प्रश्न संख्या क्या है तेरह। तो इन प्रश्नों को जो प्रश्नावली दो पॉइंट पाँच है तो उन्हें आप करके देखिए। तो इनका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए ताकि मैं आगे वाले जो प्रश्नावली तीसरी है उसके जो मोस्ट प्रश्न है उनको मैं करवा देता हूँ। तो आप आराम से इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि इसको हटा दें और फिर और आगे चलते हैं। तो अब मैं इनको तो हटा देता हूँ और इसी क्रम में जो प्रश्नावली आपकी थर्ड है, तीसरी है, उसे अपने करेंगे। तो मैं काम करता हूँ ना, पूरा न मिटा के मैं सिर्फ इनको ही मिटा देता हूँ ताकि अपने को बार बार लिखना नहीं पड़ेगा। चलो मिटा देते हैं, दोबारा लिख लेंगे, कोई समस्या नहीं।
अब और आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली तीसरी है उसमें देखें भी कौन से प्रश्न आपके इम्पोर्टेंट है। तो प्रश्नावली जो तीन है उसका नाम है निर्देशांक ज्यामिति। क्या है? निर्देशांक ज्यामिति। तो इसमें भी ज़्यादा प्रश्न तो नहीं है, आपको थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए कि निर्देश तंत्र के अंदर दो अक्षें होती हैं, एक्स एक्स और वाई एक्स। एक्स एक्स पर जितने भी बिंदु होते हैं उन सबको बोला जाता है क्या? कोटि। एक्स एक्स पर किसी बिंदु की जो वैल्यू है उससे बोला जाता है क्या? कोट, सॉरी, एक्स एक्स का जो मान है किसी बिंदु का उसे बोला जाता है कोटि, आ, कोटि नहीं सॉरी भुज। और वाई एक्स की जो वैल्यू है पॉइंट की उसे बोला जाता है कोटि। तो आप एक याद रखें, वाई एक्स को याद रख लो, वाई एक्स आपकी क्या है, कोटि का काम करेगी और एक्स एक्स है वो भुज का काम करेगा। तो वैसे इसमें कोई ज़्यादा प्रश्न नहीं है, फिर भी आप देख लेना, एक छोटा सा प्रश्न है। प्रश्नावली जो आपकी शायद ये तीन पॉइंट दो है उसमें से आप देख लेना, तीन पॉइंट दो है। इसमें प्रश्न संख्या जो दो है, डायग्राम दे रखा है, सिर्फ आपको बिंदुओं को पहचानना है, वो आप एक बार पढ़ लेना ताकि आपकी डिटेल क्या है क्लियर हो जाएगी। इसके बाद जो प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन है, तीन पॉइंट तीन, इसमें जो प्रश्न नंबर सेकंड है उसका आप देख लेना, ग्राफ बनाना आपको आ जाना चाहिए और कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। अब देखिए जो प्रश्नावली चार है, दो चार वाले रैखिक समीकरण है, तो linear equation in two variable है, दो चरों में रैखिक अवकल सॉरी रैखिक समीकरण है। प्रश्नावली आपकी रह जाएगी कौन सी, चौथी चार। चौथी के अंदर भी आपने देखें कि जो प्रश्नावली चार पॉइंट एक है उसमें ज़्यादा प्रश्न नहीं है, जो सेकंड वाला है उसको आप देखना एक बार, क्योंकि इसका जो चार पॉइंट एक है वो हाफ ईयरली के अंदर आ रखा है आपका, तो हो सकता है वो फिर से नहीं आए, बाकी एक नज़र आप देख लेना उससे। दूसरे का एक तो दूसरा और एक करना आप चौथा और एक कर लेना आप कौन सा, सातवां। ये तीन प्रश्न आप यहाँ से देखना भी। इसके बाद जो प्रश्नावली है आपकी, ये अच्छा प्रश्न है, वो सेम के की वैल्यू वाला एक प्रश्न आपको जरूर मिलेगा, चाहे दूसरे चैप्टर में से मिले चाहे चौथे में से। चार पॉइंट दो का जो प्रश्न नंबर फोर है उसको आप एक बार देखना भी। इसमें भी हालांकि ज़्यादा बड़े प्रश्न नहीं है, छोटे प्रश्न ही है। इसके बाद जो प्रश्नावली आपकी रह जाती है कौन सी प्रश्नावली आएगी चार पॉइंट तीन। चार पॉइंट तीन में जो पहला प्रश्न है इसका आप फर्स्ट वाला कर लीजिए और प्रश्न संख्या जो तीन है उसे आप देख लेना, है ना। बाकी तो ठीक ठाक मैटर दे रखे हैं। एक आठवां प्रश्न है इसका, ये ज़रूर आप देखना क्योंकि एक दो बार पहले भी आ रखा है। तो ये हो गया। अब आप यूक्लिड वाला है, इस चैप्टर को तो मैंने उसे पढ़ा रखा है, वीडियो भी डाल रखे हैं, तो उनको आप एक बार ज़रूर देख लेना, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। तो इसमें जो प्रश्नावली पाँच पॉइंट एक है, इसमें क्या कुछ अभिधारणाएं, कुछ अवधारणाएं हैं। अभिधारणा इसका बेसिक भी मैंने आपको करवाए हैं, उसको भी आप आराम से एक बार देख लेना, वीडियो को समझ आ जाएगा। तो प्रश्नावली जो पाँच पॉइंट एक है उसमें एक तो प्रश्न नंबर आपका जो फर्स्ट है वो करना है, एक सेकंड वाला कुछ डेफिनेशन वगैरह है वो आपको करनी है। तो इसमें आप लगभग देख लेना। अब पाँच पॉइंट दो में तो मैं आपको क्या बताऊं, पाँच पॉइंट दो का आप पहला प्रश्न कर लेना भाई, प्रश्न नंबर कौन सा फर्स्ट आप निकाल लेना प्रश्नावली वाला। इसी क्रम में और आगे चलते हैं, प्रश्नावली जो छः है वो है रेखाएं और कोण। क्या है? रेखाएं और कोण। मैं यहाँ लिख देता हूँ ना। अब आ जाती है आपकी कौन सी एक्सरसाइज सिक्स है, प्रश्नावली छः। इसमें देखते हैं कि जो प्रश्नावली छः पॉइंट एक है उसमें कौन कौन से प्रश्न बढ़िया है। तो छः पॉइंट जो एक प्रश्नावली है उसे अपने देखते हैं, उसमें कोणों की डिटेल है, कोणों की जानकारी आपको होनी चाहिए, आसन कोण कैसे होंगे, है ना, वो चीज़ें अपने को आनी चाहिए। जो जो छः पॉइंट एक प्रश्नावली है उसमें आप एक तो करें दूसरा, एक तीसरा प्रश्न, ये भी ठीक है। तीसरे के बाद आप एक काम करना कि इसका जो पांचवा प्रश्न है उसे आप एक बार देख लेना, पांचवें प्रश्न को भी देखना। चौथा बहुत आसान है, चौथा तो आप आएगा तो कर ही लोगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली आपकी छः पॉइंट दो है, कौन सी प्रश्नावली सिक्स पॉइंट टू है, उसमें देखते हैं। प्रश्नावली छः पॉइंट दो में एक तो आप कर लेना, दूसरा सेकंड वाला प्रश्न, एक तीसरा और एक पांचवा देखना, एक तीसरा प्रश्न और एक पांचवा, दोनों में सेम ही संख्या है। ऐसे प्रश्न लगभग पूछे जाते हैं, ज़्यादा लंबे चौड़े प्रश्न नहीं आते हैं। और प्रश्नावली जो आपकी छः पॉइंट तीन है, प्रश्नावली कौन सी सिक्स पॉइंट जो थ्री है, उसमें सेकंड और थर्ड प्रश्न है, उसे आप कर लेना। फोर्थ वाला भी एक बार आप देख लेना ज़रूर, है ना, फोर्थ वाला और फिफ्थ वाला एक बार आप नज़र मार लेना कैसे कुछ है। अब और आगे चलते हैं, जो प्रश्नावली आपकी सेवन है, सातवां जो अध्याय है, सातवीं एक्सरसाइज है आपकी, वो है त्रिभुज वाली। वो क्या है? त्रिभुज वाली है ट्राइंगल। तो ट्राइंगल के अंदर आप देखना कि जो सात पॉइंट एक है उसमें काफ़ी प्रश्न है, है लगभग एक जैसे ही, एक दो प्रश्न आप कर लोगे आपको आने लग जाएंगे। जैसे प्रश्नावली सात पॉइंट एक का एक तो करना है पहला, एक आपको करना है तीसरा प्रश्न, तीसरे के बाद एक आप इसका पांचवा प्रश्न जरूर कर लेना, इनसे अपना काम बन जाएगा। और जो प्रश्नावली आपकी सात पॉइंट दो है उसमें देखते हैं भाई आपको क्या क्या करना है। तो प्रश्नावली सात पॉइंट दो है, इसमें आप पहले तो कर लीजिए प्रश्न संख्या जो तीन है वो कर लो।
उसके बाद आप जो प्रश्न संख्या पाँच है उसे आप कर लेना एक बार देखना। और ये जो इसका आठवां प्रश्न है, सातवां आठवां प्रश्न है, ये आप जरूर करना भी। आठवां प्रश्न देख लेना, सातवें को भी एक बार देख लेना, आठवां तो पक्का ही आप करके जाना भी। अब आगे चलते हैं इसी क्रम में जो प्रश्नावली आपकी कौन सी रहने वाली है, सात पॉइंट जो तीन है उसमें आपको क्या देखना है। उसमें देखिए मेरे को ज़्यादा प्रश्न तो लगे नहीं, फिर भी आप एक काम करना, दूसरा तीसरा प्रश्न इसका देख लेना। प्रश्न संख्या दो और तीन है, ये आप एक बार देख लेना, है ना, इनमें से हो सकता है आ जाए प्रश्न आपका। अब जो प्रश्नावली <clears throat> सात पॉइंट चार है, सातवीं प्रश्नावली जो लास्ट एक्सरसाइज है सात पॉइंट चार, उसका जो पहला प्रश्न है एक तो आप वो ज़रूर देखें भी, पहला प्रश्न है। उसके बाद इसमें मैं और देख लेता हूँ आपके, और कोई देखिए ज़्यादा खास है नहीं प्रश्न इसमें से, आप ये एक प्रश्न ही देख लेना, ठीक है। तो ये हो गए आज के सात चैप्टर, फर्स्ट से लेके सात प्रश्नावली है, उसके मैंने आपको मोस्ट प्रश्न बता दी है। कल इसी का पार्ट सेकंड लेंगे और आगे प्रश्नावली आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह। लास्ट के जो प्रश्नावली वो काफ़ी आसान है, पंद्रह चैप्टर है प्रायिकता वाला है, वो भी एकदम बिल्कुल ईजी है, आप एक घंटे के अंदर उसे आप कर सकते हैं। चौदहवां जो चैप्टर है वो भी काफ़ी आसान चैप्टर है, स्टार्टिंग है, आगे टेंथ में प्रश्न आते हैं अच्छे उसमें से, यहाँ आपका ये स्टार्टिंग रह जाता है तो ये भी आसान है। और जो तेरहवां चैप्टर है उसमें आपको भी फॉर्मूले याद होने चाहिए, क्योंकि फॉर्मूले किसके देखो, घन, घनाभ, बेलन, शंकु, गोला, है ना, वृत्त, इनके सूत्र आपको आने चाहिए, क्योंकि यही जो चीज़ें हैं इनमें अपने जो प्रश्नावली बना के दे रखी हैं वो क्या है, सबसे पहले इन सब के पृष्ठीय क्षेत्रफल पर एक एक चैप्टर दे रखा है, उसके बाद इन्हीं का जो आयतन है वो आना चाहिए, तो उनके आयतन पर फिर एक एक चैप्टर फिर दे रखे हैं। तो इस वजह से जो तेरहवां चैप्टर है वो काफ़ी लंबा है, लेंथी पड़ता है। बाकी अपने को अगर सूत्र याद है तो आप खुद आराम से उसको निकाल सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, बिल्कुल आराम से आप करोगे, प्रश्न आपका एग्जैक्ट सही होगा, कहीं कोई मिस्टेक नहीं आएगी। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, और इसमें कोई आपको डाउट लगे तो कमेंट्स बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होती है, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।